जय हिंद, नमस्कार, वंदे मातरम सभी स्टूडेंट्स को। आज जो है हम जो पेपर करने वाले हैं वो है कटिहार का। कटिहार का ये आर्मी का आपका पेपर रहेगा। तो जो आर्मी अग्निवीर की परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं वो सभी स्टूडेंट्स ट्राई करें कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों का उत्तर आप दे सके कमेंट बॉक्स में, ठीक है। यहाँ पर इंग्लिश और हिंदी दोनों में टाइप किए हुए प्रश्न आपको दिख जाएंगे। जवाब देने की कोशिश आपको करनी है ईमानदारी के साथ। फटाफट से क्लास को शेयर करें, पाँच दस मिनट की आपकी क्लास होएगी, फटाफट से जो है जवाब देना आपको, ठीक है। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, भारत में कुल कितने संरक्षित जैव मंडल यानी कि बायोस्फीयर रिजर्व हैं? कितने हैं टोटल? बिल्कुल अट्ठारह है, सी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट प्रश्न को देखेंगे, वेनिस शहर जो नहरों और पुलों से युक्त है निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? वेनिस शहर बहुत ही खूबसूरत शहर है और ये है इटली का, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ इकसठ के अनुसार निम्नलिखित में से किसे सजा माफ करने या सजा में हेरफेर करने की शक्ति प्राप्त है? संविधान के अनुसार बताएंगे अनुच्छेद एक सौ इकसठ में। ऑप्शन सभी को दिख रहे हैं, बिल्कुल। यहाँ पे जो राज्य हैं उनके जो राज्यपाल हैं उनको एक सौ इकसठ आर्टिकल के तहत जो है किसी अपराधी की क्षमा माफ़ करने, कम करने या उसको थोड़ा टालने या निलंबन करने की शक्ति जो है प्रदान की गई है। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, कटिहार का पेपर है ये आपका। भारतीय संविधान के अनुच्छेद पाँच से ग्यारह निम्नलिखित में से किस पहलू से संबंधित है? आर्टिकल पाँच से ग्यारह के अंदर क्या है बताएंगे। संविधान के प्रश्न पूछे जाते हैं, हिस्ट्री के, ज्योग्राफी के, सभी तरह के प्रश्न आपके जीके में पूछे जाते हैं। बिल्कुल ए ऑप्शन राइट है, भारत की नागरिकता, सिटीजनशिप ऑफ इंडिया से संबंधित है ये। भारत में प्रमुख सुपारी उत्पादक राज्य कौन सा है? सुपारी का आपको बताइए। हाँ बिल्कुल, कर्नाटक में सुपारी उत्पादक राज्य है ये। नेक्स्ट, नेक्स्ट है यहाँ पे प्रश्न आपका छः, अठारह सौ अट्ठाईस में ब्रह्म समाज की स्थापना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई थी? देखो आर्य समाज और ब्रह्म समाज, यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है। आर्य समाज की स्थापना दयानंद सरस्वती जी ने की थी और ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की है? जल्दी से जवाब देंगे। बिल्कुल राजा राम मोहन राय। सती प्रथा के अंत में इनका विशेष योगदान रहा राजा राम मोहन राय का, तो यहाँ से भी प्रश्न बनता है। और फिर विलियम बेंटिंक के द्वारा सती प्रथा पर रोक लगाई गई थी, तो ये भी इम्पोर्टेंट प्रश्न है, इसको नोट करेंगे। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहकर संबोधित करने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? सबसे पहले किसने कहा राष्ट्रपिता?
नेशंस फादर किसने कहा था? फादर ऑफ द नेशन बताएंगे? बिल्कुल सही जवाब सुभाष चंद्र बोस। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे। इरविकुलम राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? इरविकुलम राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? देखो राष्ट्रीय उद्यान और जो अभ्यारण्य है वहाँ से एक प्रश्न एग्जाम में बार बार रिपीट होता है, चाहे वो कान्हा अभ्यारण्य हो, काजीरंगा हो, ठीक है, किस लिए प्रसिद्ध है, सरिस्का हो, रणथंभौर, यहाँ से प्रश्न बन चुके हैं। ये टॉपिक आप अच्छे से देखेंगे। ग्रीन कलर वाली जो अपनी फुल सिलेबस की बुक है, Taruna army book, army army की जो बुक है अपनी eBook मिल जाएगी ऐप में या Amazon Flipkart से बुक घर मंगवा सकते हैं। पूरा टॉपिक उसमें आपको दिया हुआ मिल जाएगा। सी ऑप्शन राइट है, बिल्कुल केरल में है ये। कहाँ पर है? केरल में। कौन से जिले में पूछे तो इडुक्की, इडुक्की जिला सुना है ना आपने केरल का, वहीं पे है ये इडुक्की में। ठीक है, नोट कर लेंगे। नेक्स्ट है यहाँ पे, खादर और भांगर निम्नलिखित में से किस प्रकार की मिट्टी है? खादर और भांगर, तो ये दोनों ही मिट्टियां जो है जलोढ़ मिट्टी का प्रकार होती है। कौन सी मिट्टी का? जलोढ़ मिट्टी का प्रकार होती है, उपजाऊ मिट्टी होती है। इसमें जो खादर मिट्टी होती है वो उपजाऊ मिट्टी होती है। क्यों? क्योंकि नदियों के द्वारा ये बहा के लाई जाती है, तो उसमें जो तत्व होते हैं वो उपजाऊपन जो है पैदा करते हैं। और बांगर मिट्टी पूछी जाए तो बांगर मिट्टी जो होती है वो थोड़ी पुरानी जो मिट्टी बोलते हैं इसको, पुरानी मिट्टी होती है और नदियों के द्वारा जो बाढ़ का पानी जहाँ पे नहीं पहुँच पाता है उस प्रकार की जगह पे होती है। और ये मिट्टी जो है कृषि के लिए उपजाऊ नहीं होती है। कौन सी वाली? बांगर। बांगर उपजाऊ नहीं होती है, बांगर का पूछा जाता है अक्सर। और बाकी ये खादर और बांगर है, ये जलोढ़ मिट्टी के प्रकार हैं। ठीक है, खादर और बांगर जलोढ़ मिट्टी के प्रकार है। इसमें से खादर जो है उपजाऊ होती है, ये वाली उपजाऊ है, बांगर जो इतनी उपजाऊ नहीं होती है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे। तनामी रेगिस्तान निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? सहारा का पूछा जा चुका है प्रश्न, सहारा का, थार का पूछा जा चुका है, अब किसका पूछा गया है? तनामी का। तो तनामी का जो रेगिस्तान है ये ऑस्ट्रेलिया में, कहाँ पे है? ऑस्ट्रेलिया में। सी ऑप्शन आपका राइट है। ठीक है, नेक्स्ट है यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व में गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक देश है? गेहूं सबसे ज़्यादा कहाँ होती है बताएंगे। पहले नंबर पे इसमें आएगा चीन, दूसरे पे भारत आता है, सेकंड नंबर पे कौन है? भारत। ठीक है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन आप, सॉरी बी ऑप्शन आपका क्या हो जाता है? राइट हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे। आंध्र प्रदेश का विजयवाड़ा शहर किस नदी के किनारे स्थित है? विजयवाड़ा आंध्र प्रदेश का, बिल्कुल कृष्णा नदी के किनारे स्थित है। डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे यहाँ पे, भारत के किसी राज्य के राज्यपाल के पद का आधिकारिक कार्यकाल कितने दिनों का होता है? आधिकारिक रूप से बताना है। प्रश्न देखेंगे आधिकारिक, बाकी राष्ट्रपति जब तक चाहता है तब तक राज्यपाल बना रह सकता है अपने पद पे, ठीक है। और आधिकारिक रूप से देखें तो पाँच साल का लगभग होता है ये, ठीक है, पाँच साल। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, भारतीय जो तिरंगा है ध्वज, उसमें अशोक चक्र का रंग कौन सा है? इजी प्रश्न है, तिरंगा तो आप देखते ही हैं बार बार। कैसा रंग है? बिल्कुल गहरा नीला, जिसको इंग्लिश में हम नेवी ब्लू बोल देंगे, ठीक है, नेवी ब्लू। चौबीस तिल्लियाँ होती हैं, पूछा जाए इसमें चौबीस तिल्लियाँ होती हैं, ठीक है। सारनाथ से लिया गया है, आपको पता ही है, सारनाथ से लिया गया, पता है ना आपको, नोट कर लेंगे। नेक्स्ट देखेंगे जीके का लास्ट प्रश्न है, इसके बाद में साइंस का प्रश्न रहेगा। कटिहार एआरओ का पेपर आप कर रहे हो। बहुजन हिताय बहुजन सुखाय निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय संस्थान का संस्कृत आधारित आदर्श वाक्य है? कौन से संस्थान का वाक्य है? ये ऑप्शन अब आप शायद यहाँ पे देख पा रहे हैं, ठीक है, दिख रहा है सभी का ऑप्शन, बिल्कुल। जब बताएं तो जल्दी से, बिल्कुल all India radio C option आपका राइट रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, कटिहार का साइंस का प्रश्न आपका आ चुका है। पंद्रह प्रश्न साइंस की ओर हम करेंगे और फिर नेक्स्ट वीडियो में मैथ्स और रीजनिंग के प्रश्न भी नेक्स्ट जो क्लास रहेगी आपकी उसमें कर लेंगे, अगर आपको ये पसंद आता है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा जीव एक कॉलोनियल के स्वरूप में रहता है? कॉलोनियल के स्वरूप में कौन सा जीव रहता है वो आपका बताना। बायो का प्रश्न है और इजी प्रश्न तो इसको नहीं कह सकते हैं, लगभग हार्ड लेवल का ये प्रश्न है। तो वॉलवॉक्स, डी ऑप्शन यहाँ पे क्या होगा, राइट है। ये एक शैवाल होता है, वॉलवॉक्स जो जीव है वो एक शैवाल होता है और ये कॉलोनियल के रूप में रहता है, ठीक है। इनकी संख्या जो असंख्य होती है गोलाकार लगभग होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे अति निस्पंदन और पनु अवशोषण प्रक्रिया किस दौरान होती है। अब मुझे मत कहना कि मैं हार्ड प्रश्न करवा रही हूँ, ये कटिहार का पेपर कर रहे हैं और पेपर में जो बायो का पोर्शन है वो उस टाइम हार्ड आया था भाई, ठीक है। तो बताएंगे जो इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट है, इंग्लिश का पोर्शन देखें क्या राइट आंसर यहाँ पे रहेगा। मल त्याग और मूत्र निर्माण के दौरान जो है ये प्रक्रिया रहती है, सी ऑप्शन यहाँ पे राइट होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर एटीन, पृथ्वी पर कितने प्रतिशत ताज़ा जल फ्रेश वाटर उपलब्ध है? कितने प्रतिशत? Only three percent, only three percent, ठीक है।
पृथ्वी का जो 71% हिस्सा है वो जल से ढका हुआ है, लेकिन पीने लायक जल बहुत कम है, ये दिक्कत है, ठीक है। तो जो तीन परसेंट पानी है वही पृथ्वी पर फ्रेश वाटर है, पीने लायक जल है। नेक्स्ट देखेंगे, निम्नलिखित में से क्या एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है? कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है वो बताना है, नहीं को ध्यान से पढ़ लेना, बताओ जल्दी से। तो कार्बन मोनोऑक्साइड नहीं है, ये वाली नहीं है, ठीक है। जलवाष्प है, नाइट्रस ऑक्साइड है, ओजोन है, गुड। तो ये मोनोऑक्साइड वाली नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, घेंगा जिसको गॉइटर रोग कहते हैं हम, किसकी अल्पक्रियता के कारण होता है? किसके कारण होता है बताएं? थायराइड ग्रंथि में होता है ये, बिल्कुल। गला जो है फूल कर लटक जाता है, फूल जाता है, आयोडीन की कमी के कारण होता है। थायराइड जो ग्रंथि होती है उसमें सूजन आ जाती है। ए ऑप्शन जो है राइट होगा आपका, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, इलेक्ट्रॉनों की तरंग प्रकृति को प्रायोगिक रूप से पहली बार किसके द्वारा सिद्ध किया गया? कि इलेक्ट्रॉन्स की जो प्रकृति है वो तरंग के रूप में है, वेव नेचर है, ये किसने बताया? बताया किसने, ये आपको बताना है। जवाब देंगे, ऑप्शन आपको दिख रहा है, अब दिख रहा है ऑप्शन सभी को? हाँ, तो अब जवाब दीजिए। बिल्कुल, डेविसन और जर्मन ने एक प्रयोग किया, उसमें बताया, सी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, चेचक जिसको हम स्मॉल पॉक्स कहते हैं, इसका रोग कारक जो जीव है वो कौन सा, उसका नाम बताना है। क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा था, एसएससी जीडी में भी पूछा गया था, सीजीएल में भी पूछा जा चुका है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बताएंगे जल्दी से। बिल्कुल विषाणु होता है वो तो बताइए, वायरस होता है, कौन सा वायरस, वायरस का नाम क्या है? बिल्कुल वेरियोला वायरस है, वेरियोला वायरस। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, हंसिया कोशिका रक्त अल्पता यानी सिकल सेल एनीमिया किसके कारण होता है वो आपको बताना है। इसमें बायो के प्रश्न आप देख रहे हो तो ज़्यादा पूछे गए हैं इस पेपर में। बी ऑप्शन राइट है, हीमोग्लोबिन के असामान्य स्तरों के कारण, abnormal levels of haemoglobin. Next है, हमारे भोजन आहार का प्रोटीन घटक मुख्य रूप से किसके लिए उत्तरदायी है? हमारे भोजन आहार का प्रोटीन घटक मुख्य रूप से किसके लिए उत्तरदायी है? बिल्कुल वृद्धि और मरम्मत, शरीर की ग्रोथ और रिपेयर के लिए सी ऑप्शन आपका साथियों राइट होगा, ठीक है। जवाब देंगे, निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया जल चक्र में शामिल प्रक्रिया का एक हिस्सा है?
वाष्पीकरण है, बिल्कुल ए ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। जल चक्र आप पढ़ सकते हैं। निम्नलिखित में से किस खनिज यानी मिनरल की से एनीमिया होता है, इसकी कमी से, किस मिनरल की कमी से एनीमिया रोग हो जाता है? देखो जो आयरन है यानी लोहा है, लोहा की कमी से एनीमिया रोग हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन मीठे पानी का सबसे अच्छा स्रोत है? मीठे पानी का, बिल्कुल नदियां हैं, रिवर हैं, वर्षा का पानी आता है। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, दो ही प्रश्न आपके बचे हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन ए का एक अच्छा स्रोत है? विटामिन ए का अच्छा स्रोत, ए का, ए की कमी से कौन सा रोग होता है? रतौंधी, रात को दिखाई देने में कमी होती है विटामिन ए की कमी से। रोग तो रतौंधी हो गया, स्रोत मतलब किससे, सोर्स बताना है, किस को खाने से विटामिन ए की पूर्ति होती है शरीर में। बिल्कुल मछली का तेल यहाँ पे राइट आंसर है। इसके अलावा गाजर भी हो सकता है, ठीक है, गाजर, गाजर भी हो सकता है। और इसका रासायनिक नाम पूछा जाता है तो रेटिनोल, विटामिन ए का रासायनिक नाम पूछा जाता है रेटिनोल है, ठीक है, नोट कर लेंगे। नेक्स्ट प्रश्न आपका है, ध्वनि निम्नलिखित में से किस माध्यम में यात्रा नहीं कर सकती है? किस में नहीं कर सकती? ध्वनि मैंने आपको बताया यांत्रिक तरंग है। ध्वनि कैसी तरंग है? यांत्रिक, मैकेनिकल वेव है। इसको चलने के लिए कोई ना कोई चाहिए, चाहे गैस हो, लिक्विड हो, धातु हो, ठोस हो, कुछ ना कुछ चाहिए। निर्वात यानी वैक्यूम, जहाँ कुछ भी नहीं हो वहाँ पे ये नहीं चल पाएगी, वहाँ पे नहीं चल पाएगी तो बी ऑप्शन राइट है। माचिस की डिब्बी की सतह से जब माचिस की तिली टकराती है तो ऊर्जा का कौन सा रूप एक चमकीली लो में प्रज्वलित होने का कारण बनता है? क्या रीज़न है इसके पीछे, वो आपको बताना है। ऑप्शन यहाँ पे आपके सामने आपको दिख रहे होंगे, कौन सी ऊर्जा यहाँ पे रहती है? बिल्कुल रासायनिक ऊर्जा, सी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा आपको राइट हो जाएगा, ठीक है, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। छोटे छोटे कण होते हैं और आपसी टक, टकराव के कारण जो रगड़ यहाँ पे महसूस होती है वो तिल्ली जलने में सहायक होती है, रासायनिक प्रोसेस है। सी ऑप्शन आपका राइट होगा, ठीक है। तो ये आपके पंद्रह और पंद्रह तीस प्रश्न रहे। यहाँ पे इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। आप चाहें तो Telegram group Taruna defence academy join करें। कमेंट बॉक्स में, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिए हुए हैं। ऐसे ही और प्रश्न देखने के लिए आप हमारी बुक ले सकते हैं Amazon Flipkart से, या फ्री स्टडी मटेरियल के लिए आप ऐप से जुड़ सकते हैं। क्लास पसंद आती है तो लाइक और शेयर करें। Thank you so much. जय हिंद।